Hi guys, welcome back to my channel. Guys, मेरी इस सीरीज में मैं आप लोगों को step by step easy method के थ्रू MS Paint करना सिखा रही हूँ। मगर क्लास स्टार्ट होने से पहले प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं आप मेरी वीडियो सबसे पहले देखें तो बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे Abacus का कोर्स करके बड़े-बड़े नंबरों का कैलकुलेशन माइंड में ही विद इन सेकेंड्स कर पाए तो हमारे इंस्टीट्यूट एवा एकेडमी में फ्री डेमो क्लास जरूर बुक कर लीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे कोडिंग क्लासेस करके बचपन में ही गेम डेवलपर बने तो इंट्रोडक्टरी क्लास जरूर बुक कर लीजिएगा। फोन नंबर स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है। तो चलिए अब हम क्लास स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, लास्ट क्लास में हमने सीखा था कि किस तरीके से हम एडिट कलर के हेल्प से कलर पैलेट के शेड्स चेंज करते हैं। आज के क्लास में हम बहुत अमेजिंग सी चीज़ सीखने वाले हैं और वो है कलर मिक्स करना। यस फ्रेंड्स, अगर हम कोई भी सीनरी बनाते हैं और हमारा बैकग्राउंड में कलर मिक्स हो प्रॉपरली तो वो बहुत अमेजिंग लगता है। तो वो आज हम क्लास में सीखने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले हम लाइन ऑप्शन क्लिक करेंगे और डार्क शेड से लाइट शेड का कलर फिल करेंगे। मैंने सबसे पहले पर्पल, डार्क पर्पल सिलेक्ट किया है। हम दोनों साइड में फर्स्ट लाइन बनाएंगे। लाइन बनाने के लिए हम लेफ्ट बटन को प्रेस करके होल्ड करके रखेंगे और लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद फिल कलर ऑप्शन से हम कलर फिल करेंगे सिंगल क्लिक करके। सेम इसी तरीके से अब हमने पर्पल किया, अब हम रेड सिलेक्ट करेंगे, dark red maroon. Line option click किया, मरून कलर क्लिक किया। अब हम लाइन ड्रॉ करेंगे। फ्रेंड्स, लाइन ड्रॉ करते समय एक चीज आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि कॉर्नर से लाइन बिल्कुल सटी हुई हो। अगर आपने हल्का सा भी गैप रखा है तो कलर फिल करते समय वो प्रॉपरली नहीं हो पाएगा। अब हम इससे हल्का सा लाइट शेड लेंगे, दैट इज रेड. कलर मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब लाइन ऑप्शन सिलेक्ट किया। अब मैं रेड कलर की लाइन ड्रॉ करने वाली हूँ। अगर आपसे ये चीज़ें नहीं हो पा रही है तो स्टार्टिंग के क्लासेस ज़रूर देख लीजिएगा फ्रेंड्स, तो आपको ये प्रॉपरली करना आ जाएगा। अब हम फिल कलर सिलेक्ट करके इस पे कलर फिल करेंगे। अब हम ऑरेंज कलर सिलेक्ट करेंगे। सेम प्रोसेस आपको रिपीट करते जाना है friends, dark to light shade में।
अब ऑरेंज के बाद मैं येलो कलर का शेड लूंगी, तो मैंने येलो सिलेक्ट किया है, फिर लाइन ऑप्शन सिलेक्ट किया। अब फिल कलर यूज करके मैं येलो करूंगी। अब सेंटर में मैं light blue, yellow, light yellow fill करूंगी। इसके बाद हमें कलर मिक्स करना है। कलर मिक्स करने के लिए हम रिसाइज ऑप्शन में क्लिक करते हैं, पिक्सल सिलेक्ट करेंगे, उसके लिए आपको पिक्सल में सिंगल क्लिक करना है। यहाँ मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो लिखा है, उसके क्लिक को हटाना है फ्रेंड। उसके लिए आपको बस क्लिक में सिंगल क्लिक, सिंगल क्लिक करना है, ठीक है, टिक में सिंगल क्लिक करना है तो वो हट जाएगा। अब आपको वर्टिकल में वन रखना है। वर्टिकल में वन रखने के बाद आप ओके बटन दबा दीजिए। उसके बाद वापस आपको रिसाइज ऑप्शन में जाना है, पिक्सल में जाना है, एस्पेक्ट रेशियो का टिक आपको हटाना है सिंगल क्लिक करके। यहाँ पे फिर आपको जितना साइज चाहिए, मुझे फिफ्टीन हंड्रेड चाहिए तो मैंने फिफ्टीन हंड्रेड लिखा है और ओके बटन में क्लिक करेंगे। वर्टिकल का आपको साइज चेंज करना है फ्रेंड्स, ओके। तो इस तरीके से हमारा शेड तैयार हो गया है। तो अब इस पे आप मनचाही ड्राइंग बना सकते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्लास में सेम इसी बैकग्राउंड पे मैं आपको बहुत सुंदर सा सीनरी ड्रॉ करना सिखाऊंगी। तब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय बाय।